Everyone and welcome to Wings ek Udaan. How are you all doing? I hope you all are doing good. My name is Yashodhara Singh Jamwal and welcome to my lecture series. So guys, क्या हाल है आप सबके? तो हमने पिछले तीन चार लेक्चर्स में हम लोगों ने जीएस जो है डिस्कस किया है। आज हम बात करेंगे Jammu and Kashmir related questions को, ठीक है? क्योंकि हमने जीएस डिस्कस किया है तो अब हम दो तीन लेक्चर्स J&K करेंगे और फिर वापस से जीएस करेंगे, ठीक है? चलो पहला क्वेश्चन देखते हैं। First question is, the first historian of Jammu and Kashmir was A. Kalhan, B. Lalit Aditya, C. Durlabh Vardhan और D. Jayapida. So guys कौन है? तो वो हम सबको पता है, वो है कल्हान, ठीक है। सो कल्हान जो है उन्होंने लिखी थी आपकी राज तरंगिनी, राइट? और he is regarded as India's first historian, fine. और इन्होंने जो राज तरंगिनी लिखी थी उसमें उन्होंने काफ़ी किताबों का जिक्र किया था, जिसमें से एक one of the ancient is your Nilmat Puran, है ना, नीलमत पुराण, राइट। और अगर हम बात करें राज तरंगिनी की, तो राज तरंगिनी की लैंग्वेज क्या थी? It was Sanskrit. और फिर during the time period of Zain ul Abidin इसको ट्रांसलेट किया गया था इनटू पर्शियन लैंग्वेज, है ना। और फिर लेटर ऑन इंग्लिश में भी किया गया था अराउंड 1900 बाय एम ए स्टीन, ठीक है, okay. Next is who founded the Utpal dynasty? Is it Avanti Varman? Is it is it Yash Kardev? Is it Sangram Dev और is it Dida? So Utpal dynasty किसने बनाई थी, किसने फाउंड की थी? It was by Avanti Varman. Avanti Varman जो थे वो ग्रैंड सन थे उत्पलाका के, इसलिए उन्होंने अपनी डायनेस्टी का नाम जो है उत्पल डायनेस्टी दिया था, ठीक है, ग्रैंड सन थे इनके। और अगर हम अवंती वर्मन की बात करें तो इन्होंने जयापिदा को हराया था और फिर उत्पल डायनेस्टी की शुरुआत की थी। फाइन, चलो। In which year Afghan rule uh, was established? Is it 1652, seven, 1700, 1752 और 1800? तो याद रखना वो है 1752 में इस्टेब्लिश हुआ था। अब देखो मुगल्स को हराया अफगान ने इन 1752 और फिर वापस से मुगल्स जो है वो 1753 से लेकर आपके 1762 तक आ गए थे, वापस से मुगल रूल, ठीक है। और फिर 1762 में वापस से अफगान्स आ गए थे मुगल्स को हराकर, और फिर फाइनली जो है अफगान रूल इस्टेब्लिश होता है जम्मू एंड कश्मीर में अंडर अहमद शाह अब्दाली, ठीक है, लेकिन ऑब्वियसली जो पहली बारी था वो तो 1752 ही था। ठीक है, okay, next is the total area of Jammu and Kashmir is which among the following is the total area? तो क्या है जी, it is 222236 square kilometres, ये इसका टोटल एरिया है, जिसमें से 78114 जो है स्क्वायर किलोमीटर्स का वो आपका पीओके में आता है, और जो चाइना के द्वारा you know, अ, क्या कहते हैं, अ, ऑक्यूपाई किया गया है that is seven thirty seven five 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 by China. ठीक है, and this is the total. Fine, all right, next up 55 question. 55 question है हमारा, <clears throat> which region of Jammu and Kashmir comes under sub tropical climatic zone? ठीक है, कौन सा है जो सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट जोन में आता है? Kashmir, Jammu, Ladakh, Jammu and Ladakh, so it is Jammu. ठीक है, याद रखिएगा। Okay, next is the confluence of which two rivers make river Chenab. तो कौन सा है? श्योक सुरु, जी नहीं, ये तो इंदस के हैं। Zanskar, Neelam, obviously not. Indus, Ravi, no, it is Chandra and Bhaga. So Chandra and Bhaga के कॉन्फ्लुएंस को हम चिनाब कहते हैं। ठीक है, आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि कहाँ पे इनका कॉन्फ्लुएंस होता है। ठीक है, फाइन। और अगर मैं चिनाब की बात करूँ तो चिनाब को ऋग्वेदास में एज अस्कीनी कहा गया है। ठीक है, so Asigni is the ancient name of, uh, Chenab. चलो, next is as per the India state of forest report 2019, the recorded forest of Jammu and Kashmir are which among the following? बताइए इसमें से कौन सा होगा? So it is 20230 square kilometres, that is the recorded area, recorded forest area. याद रखना, रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया मतलब जो आपके रिकॉर्ड्स में है, म्यूनिसिपैलिटी रिकॉर्ड्स में है। ठीक है, ओके, अ, अच्छा एक और चीज़, India state of forest report की अगर हम बात करें तो याद रखना ये बाइनियल रिपोर्ट है। बाइनियल रिपोर्ट का मतलब क्या होता है? बाइनियल का मतलब होता है, अ, दो साल में एक बारी। ठीक है, सो 2019 की रिपोर्ट है, 2021 में आई थी, अब आप ऑब्वियसली 24 तक जो है नेक्स्ट रिपोर्ट आएगा। ठीक है, कौन इसको कंडक्ट करता है? तो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया इसे कंडक्ट करता है, जिसका headquarters are at Dehradun. Fine, alright, next is question number 58। The rice mill is located in which district of Jammu and Kashmir? तो क्या है इसका answer? Srinagar, Pulwama, Baramulla, A and B. तो it is both A and B. Fine. <clears throat> Question number 59, Which river has the highest power potential in Jammu Kashmir? Jhelum, Indus River, Chenab या रावी? तो कौन सा है? तो इट इज योर चिनाब, ठीक है, चिनाब का है, ठीक है। और, अ, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट, अ, आपका रैटल जो है आपका run off river hydro electric project है, वो भी आपका चिनाब रिवर पर ही है, ठीक है। It is a run off river hydro electric project Ratle, ठीक है जी, ठीक है, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में। चलो आगे बढ़ते हैं। Which region of Jammu and Kashmir has maximum road length? Ladakh, Jammu Kashmir, none of these. तो याद रखिएगा अगर हम बात करें ना मैक्सिमम रोड लेंथ का, तो हाल ही में कुछ चेंजेस आए हैं जिसमें आपका उधमपुर जो है उसने सबसे ज़्यादा जो है ग्रोथ दिखाई है। तो मैक्सिमम रोड लेंथ जम्मू, लेकिन सबसे ज़्यादा जो ग्रोथ दिखाने वाला है that is your Udhampur under prime minister Gramin Sadak <clears throat> Yojana, ठीक है, उधमपुर टॉप स्पॉट पे आता है, ठीक है। 61, Which region of Jammu and Kashmir is famous for its valley? Jammu, Kashmir, Ladakh, none of these. So it is Ladakh, it is Kashmir, that is Kashmir Valley. ठीक है, okay. Next is 62. During the time period of, uh, India's independence, Jammu and Kashmir had a large population of Hindus, Sikh, Muslims or Christians. So it is Hindus. ठीक है, जब इंडिपेंडेंस हुआ था 1947 की बात कर रहे हैं, तो ज़्यादा पॉपुलेशन हिंदूज का था, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 63, क्वेश्चन नंबर 63 बोलता है which part of Jammu and Kashmir deals with executives of the state. ठीक है, तो कौन सा है? पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 5, तो इट इज पार्ट सेकेंड। ठीक है, तो याद रखना आर्टिकल 5, ठीक है, ऑफ पार्ट सेकेंड, ठीक है, याद रखिएगा। और ये किसके साथ डील करता है? ये डील करता है powers executive and legislature, legislative, ठीक है, of the state. Sixty fourth, which section of Jammu and Kashmir Constitution states that legislature shall consist of governor in two states? 46, 42, 48, 45. So which among the following is correct? It is 46. ठीक है, okay. Next is the full-fledged High Court of Judi-, uh, uh, um, Judicature of Jammu and Kashmir was established in 1925, 26, 27 और 28. तो क्या आंसर है इसका? The answer is 1928. ठीक है, याद रखना। फाइन।
65. The Jammu and Kashmir Panchayati Raj Act was provided provides a three-tier model which passed for the first time in 75, 88, 85 या 89. तो क्या है जी? It is 1989. ठीक है, चलो। Jammu and Kashmir is divided into how many regions? 3, 6, 9 या 12? तो कितने रीजन्स में है? तो भैया इसमें ऑप्शन गिवन नहीं है, सॉरी, दो रीजन्स में है, that is Jammu and Kashmir. पहले 3 था, जब तक हम स्टेट थे ना तब तक 3 था, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। अब दो हैं, जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, okay, next is which language is the widely spoken language in Jammu and Kashmir? Is it Kashmiri, Dogri, Balti और is it Ladakhi? तो याद रखना it is Kashmiri, the widely known, the widely spoken language. ठीक है, ठीक है। और ये क्या है? ये बेसिकली एक इंडो आर्यन लैंग्वेज है। ठीक है, इंडो आर्यन लैंग्वेज है, राइट, और काफ़ी हद तक बोली जाती है। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा मोस्ट वाइडली है। Okay, so next is Basohli town is located in which district of Jammu Kashmir? Kathua, Kishtwar, Udhampur, Srinagar. तो ऑब्वियसली the answer is Kathua. ठीक है, और हाल ही में बसोली पश्मीना को भी जीआई टैग मिला है, तो इसको भी याद रखिएगा। Next is Bakhan folk song is sung widely in Ladakh, Jammu Kashmir, none of the above. तो it is Kashmir. ठीक है, याद रखिएगा, ये बेसिकली आपका, अ, वो है मेल फोक सॉन्ग है और इसमें मेल एंड फीमेल दोनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं और ये पहाड़ी रीजन्स में गाया जाता है, परफॉर्म किया जाता है रादर परफॉर्म। ठीक है, चलो next is during which fair the shrine of Peer Khoh, the Ranbireshwar temple and Panj Bakhtar temple got special attention by the devotees of Shiva and goddess Parvati. Tihar, Purmandal Mela, Bahu Mela या Stok Guru Tsechu. So it is Purmandal Mela. ठीक है, याद रखिएगा। So it is the Purmandal Mela. ठीक है, और परमंडल मेला की अगर हम बात करें ना, ये कोई आपके लगा लो 39 किलोमीटर्स फ्रॉम जम्मू है। ठीक है, और ये तीन, थ्री डेज फेयर होता है, मेला है ना तो फेयर होता है। ठीक है, okay, next is Jammu and Kashmir Education Board was established in which year? 1980, 70, 50 या 65? तो कौन सा है? It is 1970। ठीक है, सो 1970 में जो स्टेट गवर्नमेंट थी जम्मू एंड कश्मीर की, उसने अपना एजुकेशन बोर्ड यूनिवर्सिटी को एस्टैब्लिश किया। तो याद रखना एजुकेशन जो है ना वो स्टेट सब्जेक्ट है। ठीक है, ओके, अच्छा एक चीज़, I am so sorry, एक चीज़ कर लो, जो आपका एजुकेशन है ना वो आपका एक्चुअली कंकरेंट में आता है, नॉट स्टेट, कॉन्करेंट में आता है, ठीक है। तो इसमें स्टेट एंड सेंटर दोनों मिलकर बना सकती हैं रूल्स, ठीक है, लॉज। चलो नेक्स्ट है, which district of Jammu and Kashmir has highest ST population as per census 2011? Leh, Kargil, Srinagar या कठुआ? तो क्या है इसका आंसर? ठीक है, अब देखो हाँ, ये बात है 2011 की हम बात कर रहे हैं, राइट? तो इसलिए द आंसर इज कारगिल, क्योंकि उस टाइम पर Jammu and Kashmir was a state, fine, तो इसका कारगिल रहेगा। Seventy fourth, Jasia Akhtar became the first woman of Jammu and Kashmir to be selected in which women's national football, cricket, hockey, kabaddi? So it is cricket. ठीक है, okay, next, who was the first Maharaja of princely state of Jammu and Kashmir? Hari Singh, Karan Singh, R A N, Karan Singh, Gulab Singh या मेहर चंद महाजन? तो क्या है इसका answer? The answer is Maharaja Gulab Singh. और क्यों इनको रिगार्ड किया जाता है एज द फर्स्ट महाराजा? एक तो ये फाउंडर ऑफ डोगरा डायनेस्टी भी थे, फाउंडर ऑफ डोगरा डायनेस्टी भी थे, और साथ ही में इनके टाइम पीरियड में डीमार्केशन ऑफ लैंड हुआ था, ठीक है, boundary demarcation, rather boundary demarcation, इसलिए इनको फर्स्ट महाराजा रिगार्ड करते हैं। Which of the following is the earliest source of Kashmir history? Spand, uh, Spand, Karika, Vartika, Rajatarangini या शिव दृष्टि, शिवा दृष्टि? तो बताइए क्या आंसर है इसका? The answer is Rajatarangini of Kalhana, right. और कल्हान एक कश्मीरी पंडित थे या फिर ब्राह्मण थे, right. Okay, after the end of the Karkota dynasty, which dynasty was established its rule in Jammu and Kashmir? Utpal, Lohar, Dev या ऑल ऑफ द अबव? तो बताइए मुझे कौन था after Karkota? It was the Utpal dynasty by Avanti Varman, ठीक है। ओके, हु वॉज, एक second, who was invited by two Kashmiri noblemen Mir Mukim Kant and Khwaja Zahir Didmari to capture Kashmir in 1752? अब देखो ये 1752 कौन सा टाइम पीरियड है? अफगान्स का टाइम पीरियड है, याद है ना? अफगान्स ने पहली बारी मुगल्स के ऊपर अटैक करके, अ, 1752 में कश्मीर को अपने अंडर किया था, और फिर 1753 से लेके 1762 वापस से मुगल आए, और फिर 1762 में वापस से अफगान्स आ जाते। कुछ महीनों का ही होता है ये, एक साल भी नहीं था, कुछ 5-6 महीने ही थे, ठीक है। So it is Ahmad Shah Abdali, ठीक है जी।
चलो next is 79. Which of the following rules is known as the darkest period in the history of Jammu Kashmir? Sikh rule, Afghan rule, Mughal rule and Dogra rule. तो कौन सा है जी? अफगान रूल है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है आपका the latitudinal extent of Jammu and Kashmir is, what is the extent of Jammu and Kashmir? ये आपको रट्टा मारना है, that is 32 degree 17 north to 36 degree 58 degree, ठीक है, इसको याद रखना है, ठीक है, ठीक है। चलो मैं आपको लॉन्गिट्यूडनल बता देती हूँ, ये हमने लैटिट्यूडनल देखा, अब हम लॉन्गिट्यूडनल भी देख लेते हैं। लॉन्गिट्यूडनल है 72 degree 31 and 80 degree 20 ईस्ट, ठीक है। चलो area wise Jammu and Kashmir is on which place among the Indian states? तो क्या है, सेकंड, थर्ड, फिफ्थ या सिक्स्थ? तो याद रखना इट इज योर फिफ्थ, ठीक है। ऑल राइट, सो गाइज ये हमारे आज के 30 क्वेश्चंस थे, राइट। कोई भी प्रॉब्लम होगा please write in the comment section and I will see you guys tomorrow. Have a nice day.